Retro Studies में आप सभी का स्वागत है। आज हम class 10th के फुटप्रिंट विदाउट फीट बुक से a question of trust story पढ़ेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। इस कहानी में हॉरेस डेनबी नाम का एक अच्छा व्यक्ति रहता है। वो 50 इयर्स का हो गया रहता है, लेकिन उसकी शादी नहीं हुई रहती है। हॉरेस डेनबी एक लॉक स्मिथ रहता है। लॉक स्मिथ का मतलब ताला बनाने का जो काम करते हैं। वो बहुत सक्सेसफुल बिजनेसमैन था और उसके उस बिजनेस में उसकी मदद करने के लिए हॉरेस ने दो ठे असिस्टेंट रखा था जो उसकी मदद कर सके। चूंकि ये अच्छा व्यक्ति तो था, रिस्पेक्टेबल था, लेकिन ये टोटली ऑनेस्ट नहीं था। ऐसा इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि इसको रेयर और एक्सपेंसिव बुक पढ़ना बहुत ज्यादा पसंद रहता है और उसको वो किसी कीमत पे खरीदने का इच्छा रखा करता था। भले ही बुक कितने भी रुपए का हो, उसको कोई फर्क नहीं पड़ता था, क्योंकि इस काम के लिए वो साल में एक बार चोरी जरूर करता था। ये बुक्स वो बहुत सीक्रेटली किसी एजेंट के माध्यम से खरीदता था। चोरी करने से पहले वो पहले रणनीति बनाता था कि किस तरीके से कहाँ पे जाना है और जिस घर में रॉबरी करनी है पहले वहां का माहौल वो देखता था कि कितने बजे लोग यहाँ से जाते हैं, कब ताला बंद होता है, कब खुलता है, हर एक चीज वो बहुत गौर से चीजों को देखा करता है। इस पर क्या हुआ कि उसने एक घर देखा जो कि सॉर्ट ओवर ग्रैंज पे रहता है और उस घर को कम से कम वो दो हफ्ते तक ऑब्जर्व किया। उसे पता चला कि हर मिनट उस घर में किस तरीके से चीजें घटित हो रही हैं। उस घर में जो फैमिली रहती थी वो लंदन जा चुकी है और उस घर के जो दो ठे केयर टेकर हैं, दैट इज जो उस घर के नौकर हैं, वो मूवी देखने के लिए जा चुके हैं। और घर के पीछे जो गार्डन रहता है और गार्डन के चारों तरफ जो वॉल रहता है उस वॉल की तरफ से हॉरेस जंप करके घर के अंदर आ जाता है। वो ये भी देखा होता है कि कहाँ पे उस घर का चाबी रखा हुआ है, इसलिए वो डायरेक्टली किचन के डोर के पीछे जो हुक रहता है उस पे जो चाबी टंगा रहता है उस चाबी को लेता है और अपना ग्लव्स पहनता है और उसके बाद वो दरवाजे को खोलता है। क्योंकि ये चोरी के दौरान कभी भी नहीं चाहता था कि किसी प्रकार का उसका फिंगरप्रिंट किसी भी आइटम पे देखने को मिले और इसके लिए वो बहुत ज्यादा केयरफुल रहता था। जब वो अंदर जाता है तो देखता है कि टेबल पे फूलों का गुलदस्ता रखा हुआ है और जो उस फूल का फ्रेग्रेंस था इसके नाक में लगने लगता है और उसके बाद वो रिपीटेडली स्नीज करना शुरू कर देता है। और ये इसकी बहुत पुरानी बीमारी है कि जब भी कोई फूल वगैरह उसके सामने रहता है और उसको वो सूंघ लेता है तो उसका स्नीजिंग स्टार्ट हो जाता है। उसके बाद वो एक यंग लेडी का आवाज सुनता है और वो लेडी जो रहती है वो दिखावा करती है कि वो उस घर के ओनर की वाइफ है। वो उससे कहती है कि उसको सडनली आना पड़ा क्योंकि उसे अपनी ज्वेलरी लेनी थी ताकि उसे वो जो रात में पार्टी होने वाला है उसमें पहन सके। डैन भी उस लेडी से रिक्वेस्ट करता है कि उसे घर जाने दिया जाए, लेकिन वो जो लड़की रहती है वो उससे कहती है कि वो अपने उस तिजोरी का नंबर भूल चुकी है और वो चाहती है कि हॉरेस डैनबी उस तिजोरी को खोले। क्योंकि जैसे वो लेडी डैनबी को बताई रहती है कि वो उस घर के ऑनर की बीवी है, तो डैनबी थोड़ा भी हिचकिचाता नहीं है और बिना ग्लव्स पहने ही वो उस तिजोरी को खोल देता है। जो वो यंग लेडी रहती है उसको ज्वेलरी मिल जाता है और हॉरेस डैनबी वहां से खुशी खुशी चला जाता है क्योंकि उसको वो लेडी कही रहती है कि उसे पुलिस के हवाले कर देगी, लेकिन उसे पुलिस के हवाले नहीं करती है और इसके वजह से वो आसानी से वहाँ से स्केप हो जाता है, जेल नहीं जाना पड़ता है। लेकिन क्या होता है कि तीसरे दिन एक पुलिसमैन आता है और इसको अरेस्ट कर लेता है और कारण ये बताता है कि तुम सॉर्ट ओवर ग्रैंज में ज्वेल रोबरी किए हो, क्योंकि वहाँ पे उसका फिंगरप्रिंट मिल गया होता है। वो कन्फेस करता है, कहता है कि हाँ वो उस सेफ को खोला है और खोलने का कारण ये है कि वो जो लेडी आई हुई थी उस समय वो बता रहे थे कि वो उस घर के मालिक की बीवी है, तो मैंने घर के मालिक की बीवी के लिए वो तिजोरी खोला क्योंकि उसने कहा था कि उसका नंबर या चाबी जो भी है उसे याद नहीं आ रहा है, गुम हो चुका है और इसके वजह से वो खोली रहती है। लेकिन रियलिटी में देखा जाए तो जो ओनर की वाइफ है उसका जो उम्र है सिक्सटी ईयर्स के आसपास है और जो लेडी वहाँ पे आके हॉरेस डेनबी से उस तिजोरी को खोलने को कह रही होती है वो यंग रहती है। जब पूछताछ चलता है तो ओनर की बीवी कहती है ये जो स्टोरी बता रहा है ये बिल्कुल गलत बता रहा है और उसकी बातों पे किसी ने भी विश्वास नहीं किया। और फाइनली यहाँ पे पुलिस ने उसको अरेस्ट कर लिया। अरेस्ट हो जाने के बाद उसे जेल में ले जाया गया और वहाँ पे वो असिस्टेंट लाइब्रेरियन बन गया। वो हमेशा एक ही चीज सोचा करता था कि एक इतनी सुंदर और चार्मिंग यंग लेडी जिसका profession सेम था जैसा कि हॉरेस डेनबी का था, चोरी करना, तो आखिर में वो कैसे हॉरेस डेनबी को जेल में भिजवा सकती है। और उसके बाद जो एक कहावत है कि चोर चोर मौसेरे भाई, कुछ भी हो जाए एक चोर दूसरे चोर के बारे में कुछ बताएगा नहीं, ये जो बिलीव और ये जो थॉट इसके मन के अंदर था वो हमेशा के लिए खत्म हो गया कि कभी भी एक चोर दूसरे चोर को बचा नहीं सकता, किसी प्रकार का कोई ऑनर और रिस्पेक्ट नहीं हो सकता। और यहाँ पे फाइनली आपका ये स्टोरी समाप्त होता है। Thank you for watching. Please like, share and subscribe my channel Retro Studies.